रेसिपी देखने के बाद वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल को ज़रूर दबाइए ताकि आप मेरी आने वाली किसी भी वीडियो को मिस ना कर पाएँ। और ये बिल्कुल फ्री है, इसके आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगेंगे। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम मोनिका त्यागी है और एक बार फिर आप सभी का स्वागत है Monika's kitchen में। तो आज मैं आपके लिए लंच बॉक्स स्पेशल तीन प्रकार की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि बहुत ही कम तेल से बनी होंगी और बहुत ही स्वादिष्ट भी होंगी, साथ ही साथ खाने में हेल्थी भी होंगी। मुझे काफ़ी समय से बहुत सी रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैम कोई हमें इस तरीके की रेसिपीज़ बताइए जिसे कि हम बच्चों के टिफ़िन में सर्व कर सकें, तो इसीलिए मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही हेल्थी, टेस्टी और एकदम आसान सी रेसिपीज़ जिसे कि आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं, बहुत ही कम तेल के साथ बना सकते हैं। तो प्लीज़ आप मेरे तरीके से एक बार मेरी रेसिपीज़ को ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इन आसान सी रेसिपीज़ को। शुरुआत करते हैं हम गेहूं के आटे से एकदम टेस्टी और हेल्थी नाश्ता बनाने से। इस नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ पर एक बड़े से बाउल के अंदर मैं ये एक बाउल आटा डाल दूंगी। मैंने यहाँ पर गेहूं के आटे का इस्तेमाल किया है, जिससे कि नॉर्मली हम घर में रोटियां बनाते हैं। इसी के साथ में हम इसके अंदर यहाँ पर ये तीन चौथाई कप दही डाल देंगे। मैंने यहाँ पर फ्रेश यानी ताज़ा दही का इस्तेमाल किया है, बहुत ज़्यादा खट्टी दही का हम इसके लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे। मिला लेंगे दोनों को अच्छे से और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक कप पानी लिया है, थोड़ा थोड़ा करके हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे और इसे साथ साथ मिक्स करते जाएंगे। पानी आप थोड़ा थोड़ा करके ही डालिए, एकदम से आप ज़्यादा पानी ना डालें, नहीं तो आपके बैटर के अंदर गुठलियाँ पड़ जाएंगी और उन गुठलियों को खोलने में आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। ये आपके आटे के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको इसके अंदर कितने पानी की ज़रूरत पड़ेगी। तो मैंने इसके अंदर टोटल एक कप पानी डाल दिया है। यहाँ पर मैंने दूसरा कप पानी लिया है। अगर आपका आटा ज़्यादा मोटा है तो उसके अंदर पानी थोड़ा ज़्यादा जाएगा, अगर बारीक आटा है तो उसमें पानी थोड़ा कम डलेगा। इस तरीके का बैटर आप बनाकर तैयार कर लें। अब इसे हम ढककर बीस से पच्चीस मिनट का रेस्ट देंगे और बीस से पच्चीस मिनट बाद आप देखेंगे कि आटा हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। ये देखिए, आटा हमारा एकदम परफेक्ट फूल कर तैयार हो चुका है। तो अब हम इसके अंदर सब्जियां ऐड करेंगे। सब्जियों में यहाँ पर मैंने लिया है एक बड़े साइज़ का प्याज बिल्कुल बारीक कटा हुआ, एक मीडियम साइज़ का टमाटर बारीक कटा हुआ, एक छोटी शिमला मिर्ची को मैंने यहाँ पर बारीक काट कर लिया है। सब्जियाँ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कोई भी ले सकते हैं, जो सब्जी आपके पास है आप डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी ली है, इसको तवे पर डालकर हल्का सा सेक लिया है। उसके बाद इस तरीके से रफ करके हम इसके अंदर ऐड करेंगे। साथ ही में तीन हरी मिर्ची बारीक कटी हुई, तीखा आप अपने हिसाब से भी डाल सकते हैं। आप चाहें तो इसके अंदर लाल मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं। साथ ही में इसके अंदर जाएगा तीन बड़े चम्मच हरा धनिया। मसालों में इसके अंदर जाएगा एक छोटा चम्मच चाट मसाला, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच ज़ीरा पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, और मैं इसके अंदर यहाँ पर एक पिंच हींग ऐड करूँगी, जो कि टोटली ऑप्शनल है। जो लोग खाना पसंद करते हैं वो डालें, नहीं तो ना डालें। और अगर आप चाहें तो आप इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हो। मिला लेंगे इन सभी को अच्छे से। ये देखिए, इस तरीके का बैटर हमारा होना चाहिए। मैंने इसके अंदर थोड़ा पानी और डाला है क्योंकि मुझे अभी ये थोड़ा थिक लगा था। आप देख सकते हैं कि बैटर ऐसा होना चाहिए कि जैसे हम इसको तवे के ऊपर डालते हैं तो ये अपने आप फैलना शुरू हो जाए। तो ये बैटर बनकर तैयार हो चुका है। चलिए नाश्ता बनाना शुरू करेंगे। अब गैस ऑन करके मैंने यहाँ पर एक तवा गरम कर लिया है। इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा घी अप्लाई किया है, आप चाहें तो तेल डाल सकते हो। और जैसे ही तवा हल्का गर्म हो जाए उसके बाद गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है और लो फ्लेम पर हम इसके ऊपर ये बैटर डाल देंगे। बैटर को डालने से पहले आप इसको थोड़ा सा चला लें ताकि ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। लो फ्लेम पर इस तरीके से इसे डालने से क्या होगा कि हमारा जो बैटर है वो तवे के साथ नहीं चिपकेगा। अगर आप इसे हाई फ्लेम पर डालते हैं तो आपका जो बैटर है वो आपकी कड़छी के साथ ही चिपक कर वापसी आ जाएगा। ये देखिए, इसे इस तरफ से एक से डेढ़ मिनट के लिए थोड़ा सा सेक लें। गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम कर लिया है और एक से डेढ़ मिनट के बाद हम इसको इस तरीके से सावधानी पूर्वक उलट लेंगे। अब दूसरी तरफ से भी हम इसको इस तरीके से हल्का सा प्रेस करते हुए सेक लेंगे। पलटे से इस तरीके से दबाते हुए आप इसको दोनों तरफ से अच्छे से सेक लीजिए। अगर आप बहुत ज़्यादा क्रिस्पी खाना पसंद करते हैं तो आप इसके ऊपर थोड़ा सा घी या तेल अप्लाई कीजिए। उसके बाद आप इसको इस तरीके से उलट पलट कर अच्छे से सेक लीजिए। ये देखिए, एक आटे का चिल्ला हमारा बनकर तैयार है। बस ठीक इसी तरीके से हमें सभी चिल्ले बनाकर तैयार कर लेने हैं। मेरे पास यहाँ पर नॉन स्टिकी तवा है। अगर आप आयरन वाला तवा इस्तेमाल करते हैं तो फिर आप इसके ऊपर थोड़ा सा घी या तेल अप्लाई करके उसके बाद ही आप इसके ऊपर बैटर डालें और बिल्कुल लो फ्लेम पर आप इसके ऊपर बैटर डालकर फैलाइए। उसके बाद आप गैस की फ्लेम को मीडियम कर लीजिए और मीडियम फ्लेम पर आप इसे उलटते पलटते हुए दबाते हुए अच्छे से सेक कर तैयार कर लें तो आटे का नाश्ता बहुत ही टेस्टी आपका बनकर तैयार हो जाएगा। आप इसे दही, चटनी, अचार, सॉस जिसके साथ भी चाहें सर्व कर सकते हो। इसे बड़े बुजुर्ग लोग भी खा सकते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है। ये चौबीस घंटे तक फ्रेश बना रहेगा, बिल्कुल भी कड़क नहीं होगा। तो बनाइए आप मेरे तरीके से इस आटे के नाश्ते को। इससे नेक्स्ट हम यहाँ पर बनाने जा रहे हैं सूजी और रवा से बना हुआ नाश्ता, जो कि है सूजी रवा टोस्ट। तो इसके लिए हम सबसे पहले एक बड़े से बाउल के अंदर ये आधा कटोरी सूजी डाल देंगे और जितनी हमने सूजी ली है सेम क्वांटिटी में मैं यहाँ पर ये दही डाल दूंगी इसके अंदर। दही आप इसके लिए भी फ्रेश ही इस्तेमाल कीजिए, बहुत ज़्यादा खट्टा दही का इस्तेमाल ना करें। साथ ही में एक बड़े साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ, एक छोटे साइज़ का टमाटर बारीक कटा हुआ, एक छोटे साइज़ की गाजर बारीक कटी हुई। सब्जियां आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, जो आपको पसंद हो वो लीजिए। साथ ही में मैंने डाल दी तीन हरी मिर्ची बारीक कटी हुई। एक इंच अदरक को मैं यहाँ पर बिल्कुल बारीक कद्दूकस करके इसके अंदर ऐड करूँगी। आप चाहें तो इसके अंदर लहसुन भी डाल सकते हैं। अब साथ ही में इसके अंदर जाएगा आधा कप धनिया पत्ता बारीक कटा हुआ, एक छोटा चम्मच चाट मसाला पाउडर, साथ ही में स्वाद अनुसार नमक डाल दें। मसाले आप अपनी इच्छा अनुसार, अगर आपको बहुत ज़्यादा मसाले वाले टोस्ट पसंद है तो आप इसके अंदर गरम मसाला और जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसको बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाने वाली हूँ क्योंकि मैं बच्चों के लिए यहाँ पर बनाने वाली हूँ इसे। तो इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे कवर करके तीस मिनट के लिए छोड़ देंगे, यानी आधा घंटा हम इसको छोड़ देंगे ताकि सूजी है वो अच्छे से फूल कर तैयार हो जाए। और आधे घंटे के बाद आप देखेंगे कि सूजी हमारी अच्छे से फूल कर तैयार हो चुकी है। तो एक बार हम इसको इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद मैंने यहाँ पर एक ब्रेड स्लाइस ली है, तो इसके ऊपर हम इस मिश्रण को ऐसे रखेंगे और अच्छे तरह से फैला देंगे। इतने मिक्सचर से हमारे चार ब्रेड टोस्ट बनकर तैयार होंगे। तो आप इसे अच्छे से इसके कोनों तक फैला कर लगा दें। ये देखिए, इस तरीके से आप अच्छे से रवा का मिक्सचर इसके ऊपर से लगा दें। उसके बाद मैंने यहाँ पर गैस ऑन करके एक तवा गर्म होने के लिए रखा है। इसके ऊपर हम थोड़ा सा घी या तेल अप्लाई कर लेंगे। सबसे पहले आप तवे को अच्छे से गर्म होने दें और जैसे ही तवा अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखें और लो फ्लेम पर हम इसके ऊपर इस ब्रेड को रखेंगे। तो ब्रेड जैसी आप रखते हैं तो जिस तरफ आपने ये रवा का मिक्सचर लगाया है उस तरफ से आप इसे नीचे रखिए और दूसरी तरफ से आप इसे ऊपर रखें। एक साइड से ब्रेड को सिकने में पाँच मिनट लगेंगे, तो तब तक हम यहाँ पर दूसरी साइड थोड़ा सा घी या तेल अप्लाई कर देंगे और पाँच मिनट के बाद आप इसको इस तरीके से उलट लें। अब दूसरी तरफ से हम इसको तीन मिनट के लिए थोड़ा सा सिकने देंगे। गैस की फ्लेम को लो ही रखना है और लो फ्लेम पर इसे इस तरीके से थोड़ा सा दबाते हुए आप सेक कर तैयार कर लें। और बस ठीक इसी तरीके से सभी रवा टोस्ट को हम बनाकर तैयार कर लेंगे। ये लीजिए, एकदम स्वादिष्ट हमारे ये रवा टोस्ट सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप चाहें तो इसे बच्चों के टिफिन के लिए बनाइए या फिर ब्रेकफास्ट के लिए बनाएं या फिर इवनिंग स्नैक्स के रूप में भी आप इसे बनाकर खा सकते हैं। और नेक्स्ट रेसिपी हमारी है बेसन का चिल्ला। और बेसन का चिल्ला बनाने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ नीचे लाइक बटन को ज़रूर दबाया करें। और अगर आप मेरी सभी रेसिपीज़ को देखना चाहते हैं तो इसके लिए आप मेरी वीडियो के नीचे यहाँ इस एरो पर क्लिक कीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुलेगा और आपको एक लिंक नजर आएगा। इस लिंक पर क्लिक करके आप मेरी सभी रेसिपीज़ को आसानी से देख सकते हैं। अब बेसन का चिल्ला बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बड़े से बाउल के अंदर डेढ़ कप बेसन डाल देंगे। इसके साथ ही इसके अंदर जाएगा एक बड़े साइज का बारीक कटा हुआ प्याज, एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ टमाटर, दो बड़े चम्मच के करीब मैं यहाँ पर ये गाजर ऐड करूँगी बारीक कटी हुई। साथ ही में मेरे पास यहाँ पर थोड़ी सी पत्ता गोभी है जिसे कि मैंने कद्दूकस करके लिया है। दो चम्मच के करीब ही हमारी पत्ता गोभी होगी यहाँ पर। साथ ही में मैंने यहाँ पर लिया थोड़ी सी शिमला मिर्ची बारीक कटी हुई, तीन हरी मिर्ची बारीक कटी हुई। आप चाहें तो लाल मिर्ची का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सब्जियाँ आप अपने हिसाब से डालिए, जो भी सब्जी आपके पास है तो आप डाल सकते हैं। साथ ही में मैंने डाल दिया थोड़ा सा हरा धनिया बारीक कटा हुआ, एक छोटा चम्मच जीरा, साबुत जीरा डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसके अंदर। एक चौथाई छोटा चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर हल्दी पाउडर डाल दिया, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला, थोड़ा सा हींग। मैं इसके अंदर बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डाल रही हूँ क्योंकि ज़्यादा मसाले डालने से सब्जियों का टेस्ट हमें नहीं मिलेगा। अब स्वाद अनुसार नमक डाल दें और डेढ़ बड़ा चम्मच के करीब मैं इसके अंदर यहाँ पर ये नींबू का रस डाल दूंगी। मिला लेंगे इन सभी को अच्छे से और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसका एक अच्छा सा बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पर मैंने इसका बैटर बनाकर तैयार कर लिया है। तो अब हम इसे बीस मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे। बैटर को रेस्ट करते हुए बीस मिनट हो चुके हैं, तो ये थोड़ा सा थिक हो चुका है, इसलिए मैं यहाँ पर थोड़ा पानी इसके अंदर और डाल दूंगी। ये देखिए इस तरीके का बैटर आप बनाकर तैयार कर लें। बहुत ज़्यादा गाढ़ा बैटर भी आप ना बनाएं, बहुत ज़्यादा पतला भी बैटर आप ना रखें। अगर आपको पसंद है तो आप इसके अंदर अदरक और लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हो। तो अब ये बैटर हमारा तैयार हो चुका है। चलिए अब हम बेसन के चिल्ले बनाना शुरू करेंगे। अब चिल्ले बनाने के लिए सबसे पहले आप अपने तवे को अच्छे से गर्म करें। जैसे ही तवा अच्छे से गर्म हो जाए उसके ऊपर आप थोड़ा सा घी या तेल अप्लाई कीजिए। उसके बाद आप कड़छी भरकर इस तरीके से बैटर इसके ऊपर डालें और आप देख पाएंगे कि बैटर बहुत ही आसानी से फैल जाएगा। बैटर डालने के बाद गैस की फ्लेम को मीडियम कर लेना है। मीडियम फ्लेम पर इसे एक साइड से दो मिनट के लिए थोड़ा सा सेक लें और जैसे ही ऊपर से थोड़ा सूखा नज़र आने लगे इसके ऊपर थोड़ा घी या तेल अप्लाई कीजिए और उसके बाद आप इसको सावधानीपूर्वक इस तरीके से उलट लीजिए। और अब आप इसे मीडियम फ्लेम पर ही उलटते पलटते हुए इस तरीके से हल्का सा प्रेस करते हुए दोनों तरफ से हल्का गोल्डन होने तक, हल्का क्रिस्पी होने तक इसे सेक कर तैयार कर लीजिए। और जैसे ही सीख कर तैयार हो जाए तो इसे हम यहाँ पर किचन पेपर के ऊपर निकाल लेंगे। बस ठीक इसी तरीके से हमें सभी चिल्ले बनाकर तैयार कर लेने हैं। तो बनाइए आप भी मेरे तरीके से मेरी रेसिपीज़ को। अगर आपको आज की वीडियो ज़रा भी पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 नीचे लाइक बटन को ज़रूर दबाइए। साथ ही नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे बताएं कि आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी। और इसी तरह की हेल्पफुल वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहिए मेरे चैनल के साथ। तो फिर मिलती है एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।